तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि थ्योन ने उस किसान के बच्चों को मार कर जिन्दा चला दिया और विंटर फैल के किले में लटका दिया तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हम लोग यारा को अपने कुछ आदमियों के साथ विंटर फैल आते हुए देखते हैं थियोन गेट पे ही रहता है पर वो सबको इग्नोर करके खाना खाने चली जाती है यारा थियोन से पूछती है कि उसने स्टाक बच्चों को क्यों मारा तब उसको बताता है कि उन्होंने मुझको धोका दिया था इसलिए मैंने ऐसा किया यारा थियोन को बेवकूब बोलते हुए कहती है कि तुम्हें उन बच्चों को नहीं मानना चाहिए था वो थियोन को वहाँ से लेने आई है मगर थियोन वहाँ से जाने से मना कर देता है और कहता है कि विंटर फैल पर अब मैंने कबजा कर लिया है और अब मैं यहीं राज करूँगा यार उससे कहते हैं कि हम लोग आयन आइलेंडरस हैं और हम लोग नेवी से अपना काम लेते हैं ना कि किसी मिलिटरी से लेकन तियोन तब भी नहीं मानता और यारा यहांसे चली जाती है वही थोड़ी दिर बाद मेस्टर लोविन ओशा को किचिन से खाना ले जाते हुए देखते हैं और उसे देखके वो समझ जाते हैं कि ब्रैन और एकॉन अभी भी जिन्दा हैं वहीं दीवार के दूसरी तरफ ये ग्रेट जॉन को अपने बाकी सातियों के पास ले जाती है जहां जॉन देखता है कि हाफ एंड भी पकड़ा गया है ये जंगली जॉन को मानने वाले होते हैं तब ये ग्रेट जॉन को बचा लेती है वो अपने सातियों को बताती है कि ये नेट्शा का लॉंडा है और हमारे राजा यानि मैंस रेडर जरूर इससे पूछताच करना चाहेंगे तो ये जंगली ये ग्रेट की बात मान जाते हैं और इसको नहीं मारते इन दोनों को अब मैंस रेडर के पास ले जाये जाता है यान मैंस जॉन से पूलता है कि अगर हमारा एक भी आदमी इनकी सेना में आ गया तो मज़े आ जाएंगे जॉन मी समझता है कि हाफ एंड कह क्या रहा है लेकिन वो कहता है कि ये लोग मेरे पे भरोसा नहीं करेंगे तब हाफ एंड और जॉन एक जूटी लड़ाई का नाटक करने लगते हैं और सब के सामने हाफ एंड जॉन को नीचे धकेल देता है वही सेम और उसके दोस्तों को बंकर खोदते टाइम एक पत्थर मिलता है जिस पर कुछ निशान बने रहते हैं इस निशान को देखकर सेम समझ जाता है कि नाट स्वाच वालों ने ही यहाँ पर रखा होगा जब ये लोग इस पत्तर को हटाते हैं तो उसके नीचे इन लोगों को ड्रेगन ग्लास और एक हौन रखा मिलता है और सेम इस ड्रेगन ग्लास को अपने पास रख लेता है वहीं क्रेक में रॉब स्टाक टेलिसा के साथ एक मस्त रूमेंटिक वाग पा निकला होता है तब ही वहाँ उसका एक सिपाई आकर उसको बताता है कि जैमी लैनिस्टर भाग गया है और उसको किसी और ने नहीं बलकि आपकी माँ कैटलीन स्टाक ने आज़ाद किया है जैसे ये बात रॉब को पता चलती है वो तुरंट रिवर एंड पहुंचता है और सीधा अपनी माँ कैटलीन स्टाक के पास जाता है उसको पूटा है कि आपने ऐसा क्यों किया तो तब कैटलीन उसको बताती है कि ये उसने अपनी बच्चियों के लिए किया रॉब को इस बात से बहुत गुसा आता है और वो अपने सबसे तेज घोडों के साथ अपने असी आदमियों को जीमी के पीछे बेज देता है वहीं ब्रियन जीमी को लेके किंग्स लेंडिंग की तरफ निकल जाती है वो लोगों की नजर में ना आए इसलिए वो नदी के सारे आगे बढ़ती है और अपने घोडे को कहीं और छोड़ देती है जीमी रास्ते में उसके बहुत मज़े लेता है और तो और उससे मिस बिहेवी भी करता है इससे ब्रियन को बहुत गुसा तो आता है लेकिन वो कोई रियक्शन नहीं देती रात के वक्त लॉट बोल्टन रॉब को बताते हैं कि उनका बास्तरड लॉंडा बहुत ही जल्ड विंटर फैल पहुँच जाएगा और वो रॉब को अश्योर भी करते हैं कि थियोन उनके भाईयों को कुछ भी नहीं करेगा क्योंकि वो बहुत ही वैल्यूवल प्रिसनर्स है उन्सके लिए रॉब यहां ओर देता है कि अगर थियोन को छोड़ कर कोई दूसरा आयन आयलेंडर थरेंडर करे तो उसको छोड़ देना क्योंकि थियोन को तो मैं खुद मारूंगा इसके बाद यहां टेलीसा आती है और लॉड बोल्टन वहां से चले जाते हैं टेलीसा और रॉब एक दूसरे को अपनी लाइफ का रोना सुनाते हैं और फिर एक पॉइंट पे दोनों ही एमोशनल होके फिजिकल हो जाते हैं वहीं हैरनाल में कैवेल लैनिस्टर टाइविन को पताता है कि स्टैनिस दो दिन के अंदर किंग्स लैंडिंग पहुँच जाएगा और हमले के एक घंटे के अंदर वो किले में गुचकर सब को मार देगा तो अगर जौफरी अभी ही वहाँ से भाग जाए तो वो बच सकता है टाइविन को यह आइडिया सही नहीं लगता और वो कहता है कि जो राजा थ्रोन को छोड़ कर भाग जाए वो ज़दा टाइम तक राजा नहीं रह सकता और तो और रॉब स्टाग भी अब कासली रोक के बहुत पास आ चुका था तो टाइविन राद को किंग्स लेंडिंग निकलने का फैसला करता है और कहता है कि हम सब लोग राद बर चलेंगे ताकि कि किसी को भी ना पता चले वो आर्या को वहीं हेरन हाल में रुकने को कहता है और तो और वो यहां पे अपना एक वाफादार आदमी भी छोड़ कर जाता है ताकि वो के लिए की हिफाज़त कर सके ये सब जानने के बाद आर्या जल्दी से जेरन हकार के पास जाती है और उससे बोलती है कि तुम्हें मुझे और मेरे दोस्तों को यहां से बाहर निकालने में हमारी मदद करनी होगी जेरन हकार कहता है यार कि इसके लिए तो बहुत सारे लोगों को मानना पड़ेगा और मैं ये काम बिल्कुल भी निकरने वाला तो आर्या यहां पे ट्रिक खेलती है और जेरन हकार को जेरन हकार का ही नाम दे देती है तो बिचरा जेरन हकार भी थोड़े प्रेशर में आ जाता है और खुद को मानने की जगा वो बाकी सारे लोगों को मानने के लिए रेडी हो जाता है और आरिया से कहता है कि अब तुम और तुमारे दोस्त आदी रात को गेट के सामने आ जाना तो आरिया गेंडरी और मोटा रात को निकलने की तैयारी करते हैं लेकिन वो लोग देखते हैं कि रात को भी गेट पर सिपाई खड़े हुए है मोटे की थोड़ी सी फट जाती है लेकिन आरिया जरन हकार पे पूरा भरोसा करती है और आगे बढ़ती रहती है बाद में ये लोग गेट से पास कर जाते हैं और हमें पता चलता है कि ये लोग एचुलि खड़े नहीं हैं बल्कि खड़े-खड़े ही मर चुके हैं वही किंग्स लेंडिंग में टिरियन स्टैनिस को काउंटर करने के लिए बुक्स में इसका जवाब ढून रहा है तब ही वहाँ लौड वेरिस आ जाते हैं और ब्रॉन को कॉंग्रेजुलेट करते हैं चुकि उसके काम समालते ही शहर में चोरी होना कम हो गई है अब यहाँ यह लोग डिसकस करते हैं कि अगर स्टैनिस ने आ कर गेट तोड दिये तो यह लोग क्या करेंगे यहाँ टिरियन के पास एक प्लैन तो रहता है लेकिन वो किसी को भी इस प्लैन के बारे में नहीं बताता रात को डिनर करते टाइम सर्सी और टीरियन में एक बार फिट से भहस हो जाती है यार ये बेहन भाई लड़ते ही रहते हैं एच्वली टीरियन चाहता है कि जोफरी बैटल फील्ड में फ्रंट लाइन में रहे क्योंकि जब सारे सिपाई बैटल फील्ड में अपने राजा को अपने साथ देखेंगे तो उनका करेच अपने आप बढ़याएगा लेकिन सर्सी यहां बहुत ही जादा गुस्सा हो जाती है वो टीरियन से कहती है कि तुमने मेरी इकलोती बेटी को डॉन भेज दिया और अब तुम मेरे 17 साल के बेटे के पीचे पढ़ गए हो ये सब करकर तुम भी नहीं बच सकते और इतना कहकर सर्सी टीरियन को बताती है कि मैंने उस बंदी को ढून लिया है जिसको तुम पापा की नजरों से चिपा कर यहां किंग्स लेंडिंग मिलाए थे तीरियन की भी एक टाइम के लिए फट जाती है लेकिन फिर वो देखता है कि वो बंदी तो शे है ही नहीं लेकिन तीरियन भी यहां थोड़ा शाना बन जाता है वो सरसी को सचा ही नहीं बताता उल्टा ये इमिटेट करता है कि ये बंदी ही वही लड़की है जिसको वो उठा के लाया था यहां से वो डारेट शे के पाज जाता है और उससे चिपक जाता है अगले दिन टीरियन वेरिस और जौफरी खुद लड़ाई के इंतिजाम देखने आते हैं पर जौफरी को लड़ाई का जरा सा भी एक्सपिरियन्स नहीं रहता और वो कहता है कि मैंने सुना है कि स्टैनिस चाचा कभी में मुस्कराते नहीं है तो मैं उनको कल एक स्माइल दूँगा एक खुनी स्माइल जौफरी के जाने के बाद टेरियन्स वेरेस से पूछता है कि इमेजिन करो स्टैनिस अगर ये चीज़ सुनता तो कितना ढर जाता वहीं स्टैनिस और सार डेवोस आपस में बात कर रहे होते हैं कि सभी लोग डेवोस को दा अनियन नाइट कहकर बुलाते हैं और उसकी जो सिजल है वो भी अनियन शेप में है अब यार सिजल या कहें मोहर कोई भी जानमर या बहुत ही कुछ इंपोर्टन चीज़ की होती है एक प्याज को सिजल रखना बहुत ही वियर चीज़ है बट यां स्टैनिस अपनी पुरानी स्टोरी बताता है कि जब रोवर्ट ने रिबेलियन लाँच कर दिया था तो उसने अपने छोटे भाइ स्टैनिस को स्टॉम लैंड्स को होल्ड करने को बोला था दिन सर्डेवोस समंदर के थूप प्यास को स्मंगल करके लाए और इन लोगों की जान बचा ली इसलिए स्टैनिस सर्डेवोस को इतना ऊपर मानता है और वो सर्डेवोस से ये भी बोलता है कि जब मैं आयन थ्रोन पर बैट जाऊंगा तो मैं आपको अपना हैंड किलर कर उनके डेनरेस भड़क जाती है और कहती है कि वो अपने ड्रेगन के बिना कहीं नहीं जाएगी और अगर तुम्हें जाना है तो तुम यहां से चले जाओ जोरा कहता है कि खली सी मैं आपको कभी भी अकिला छोड़के नहीं जाओंगा डेनरेस कहती है कि फिर चल मेरे साथ जादूगर के घर पर और इस तरह यह एपिसोड यहीं एंड हो जाता है